जाइब दोश्टों आज मैं गलेक्सी एंप्टी विडियो के अंदर बदाने वाला हूं मैं मिलन और आप देख रहे हैं टेकी स्ट्रीट आखरी में वीडियो पसंद आए तो लाइक और सहर जरू कर दिया सबसे पहले देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले और बैल आइकन को दबा के ओल कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और दोस्तों इस मेने का गीववे चल रहा है आपको डिस्क्रिप्शन सेक् मिल जाएगा जहां पर थोड़े बहुत टेक्सर्स देखने को मिल जाएगे बॉक्स में दूसरे इयरफोंस मिलेंगे यह अच्छी बात है इयरफोंस मिल रहा है लेकिन क्वालिटी ठीक ठाक लग रही है 15 वोट का पावर एडप्टर और टाइप एटु टाइप सी केबल मि यूजर मेन्यूल्स मिलेगा तो यही सब कुछ मिलता है बॉक्स कॉंटेंट के अंदर अब बात करते हैं सेमसंग गलेक्स ये 51 की डिजाइन और बिल्ड की फोन का बेक देखे तो आइस क्रिस्टल बेक कवर डिजाइन देखने को मिल जाएगी जो ग्रेडियंट फिनिस वा नहीं आता है उपर की ओर केमरा मोडियूल मिल जाएगा जहां पर कोर्ट केमरा सेट अप दिया गया है और आजकल सेमसंग के नए फोन में यही डिजाइन देखने को मिलती है इनफेक्ट गेलेक्सी एज 20 जो जल्दी ही लाँज होने वाला है वहां पे भी यही डिजाइन को मिलेगी फोन के फ्रेंट में इंफिनिटी ओर डिस्प्ले मिल जाएगी यारी नोट 10 सीरीज वाली इंफिनिटी ओर डिजाइन देखने को मिलेगी बेजल्स बहुती छोटी दी गई है और यहां पे चीन भी काफी कम भी गई है फोन में प्लेस्मेंट देखे तो ऑन दे सेकंडरी नोइस केंसलेशन माइक्रोफोन मिल जाएगा राइट में वोल्यूम रोकर एंड पावर बटन दिया गया है लेफ में त्रीपल स्लोट ट्रे मिल जाएगी यानि माइक्रोएषडी कार्ट का स्लोट डेडिकेट मिलेगा बोटम में 3.5 वाडियो चेक, टाइप C प दिया गया है, जिसे फोन होल्ट करने में अच्छी ग्रीप मिलती है, सेमसंग गेलक्सी A51 की बिगेस्ट हाइलाइट है, इसकी 6.5 की इंफिनिटी और दिस्प्ले फूल एजडी प्लस रिजोलिशन मिल जाएगा और डिस्प्ले सुपर एमोलेट मिल जाएगी और आस्पेक ratio 20 to 9 का मिलेगा, screen to body ratio भी 93.2% का मिलता है, और color development accurate दिया है, picture detail मिलती है, contrast level भी अच्छा है, default phone में natural mode मिलता है, लेकिन आप वेमीट का भी use कर सकते हैं, और यहाँ पे आप Netflix की वीडियो की quality देख सकते हैं, बहुत ही awesome quality मिलती है, वीडियो experience काफी अच्छा मिलने वाला है, औ अगर इस display को Note 10 के साथ compare किया जाएगा, तो यहाँ पे जो छोटी बिंदी देख है, यानि जो camera दिया गया, वो Note 10 Plus से भी छोटा दिया गया, यहाँ देख सकते हैं, काफी instant कह सकते हैं, इसको, in terms of the camera, Samsung Galaxy A51 में, quad camera setup pack में दिया गया है, जहाँ पे primary 48MP का F2 aperture का lens मिल जाएगा, secondary 12MP का F2.2 का lens मिल जाएगा, जो एक ultra wide angle lens है, 123 degree field of view मिलती है वहाँ पे, इसरा 5MP का F2.2 depth of field sensor लगा है, जो portrait mode के लिए दिया गया है, और छोटा और आखरी sensor 5MP का F2.4 aperture का macro sensor दिया गया है, और यह Samsung के phone में बहुत ही कम देखने को मिलता है, Note 10 Lite में देखने को मिल था, अभी A51 में भी देखने को मिलता है, जिससे आप Microsoft दे सकते हैं, फ्रंट में 32MP का F2.2 lens दिया गया है, अभी हम camera result का samples देखते हैं यहाँ लेकिन दोस्तों, मैं इसी Galaxy A51 का detail camera review video जल्दी ही upload करने वाला हूँ, सबसे पहले main camera और wide angle camera का result देखे, तो यह normal capture की गई है, अगर आप HDR में दे daytime में backlit scene में काफी अच्छा काम करता है, HDR effect यानि जो algorithm है वो, HDR turn on और turn off करके आप देख सकते हैं, कितनी image में changes मिलती है, तो यह बहुती अच्छा result मिलता है इसी phone में, और Galaxy A51 में अच्छी बात यह भी है, HDR wide angle mode में भी काम करता है, तो यह बहुती अच्छी बात के सकते, phone में night mode भी दिया गया है, और एक नया dedicated sensor macro mode के लिए दिया गया है, जिस sensor से आप 4 cm तक नजदीक से photo ले सकते हैं, क्यूंकि main camera sensor है, नजदीक की photo लेने से image काफी blur आती है, लेकिन यह dedicated sensor दिया गया है, जो macro photo के लिए दिया गया है, तो इससे image काफी clear आएगी और काफी accurate मिलती है, जैसे आप food की photo ले सकते हैं, और बहुत ही micro आगे से photo लेनी है, तो यहाँ पर ले सकते हैं, कोई object है, तो वैसे भी जैसे कि eyes की photo लेनी है, तो यहाँ से ले सकते हैं, बहुत ही clear मिलेगी इसी macro lens से, और इस macro lens की detail में A51 का camera review में depth में बताने वाला हूँ, A51 में video की बात करें, तो 4K video 30 APA से record कर सकते हैं, और video में super stable anti-sec function दिया गया है, जो सबसे पहले H10 flex seat models में देखने को मिलता था, और ये mid segment के phone में पहली बार देखने को मिलता है, तो video भी देख सकते हैं, जहाँ पर compare किया गया है normal video और यहाँ पर anti-sec video यानि जो function दिया है, उस अफिश stable video मिलती है, इस phone के अंदर, ये दोस्तों आपको Samsung Galaxy A51 का camera कैसा लागा मुझे comment section में जरूर बता है, Samsung Galaxy A51 के performance की बात करें, तो Samsung के in-house Exynos 9611 Octa Core SOC लगा है, 6GB की रेम मिल जाए कि और 128GB की internal storage और storage को 1 TV तक expand भी कर सकते हैं, A51 के N22 score की बात करें, तो 1,89,378 तक मिलता ह अगर आपका use average है, थोड़ी बहुत browsing, movies, multimedia करना है, तो ये अच्छा है आपके लिए, लेकिन आप heavy game player है, तो ये phone इतनी अच्छी performance नहीं देगा, तो आपको higher performance वाला phone लेना पड़ेगा, fingerprint scanner under the display दिया गया है, जो काफी accurate है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, animation भी काफी अच् है, और वो तो देना ही चाहिए, बहुत ही जल्दी open हो जाता है, इस से phone तो face unlock भी काफी accurate और बहुत ही तेजी से काम करता है, फोन में NFCB देखने को मिलता है, यानि contactless payment का इस्तमाल Samsung पे इसे कर सकते हैं, और ये भी अच्छी बात है, Samsung Galaxy A51 में, OS की बात करें तो pre-loaded आता है Samsung One UI 2 के साथ, जो best है Android 10 के उपर, और इसमें काफी सारे नए features देखने को मिल जाएंगे, और काफी optimize किया हुआ है, animation काफी smooth चलता है, transition animation तो बहुत ही बढ़िया है, और Apple open करने में भी काफी अच्छा animation मिलता है, बहुत ही smooth experience मिलता है, जैसे की notification को pull down करते है, या तो फिर multiplexing switch करते हैं, तो काफी अच्छा animation मिलता है, और बहुत ही smooth performance मिलता है, Samsung Galaxy A51 में बैटरी की बात करें, तो 4000 mAh की बैटरी लगी है, और इसको charge करने के लिए 15W का charger मिलता है, average to heavy use पे एक दिन बैटरी आराम से चलेगी, Galaxy A51 की इंडिया में price की बात करें, तो करीब 25,000 तक मिल सकता ह और इसी segment में इसे भी अच्छे performance वाले phones मिलते हैं, और इसे भी कम price में, लेकिन phone में display अच्छी चाहिए, नई design चाहिए, और average use है आपका, और Samsung की branding भी चाहिए, तो ये phone बिलकुल ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको heavy gaming के लिए use करना है, और flexible level के specification चाहिए, brand matter नहीं करती है, तो आप इस price range में कई सारे options मिल जाएंगे, तो दोस्तो आप क्या सोचते हैं, इसी Samsung Galaxy A51 के बारे में, आपको कौन सा feature अच्छा लगा है, इस Galaxy A51 का, मुझे comment section में जरूर बता है, और दोस्तो वीडियो चाहिए लगा, तो लाइक और सहर जरूर कर दीज़ोगा, कि दोस्तो अगर आप ने हैं, और लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने हैं, और अगला giveaway देखना है, तो चैनल को सबस्क्राइब करना ना पूले, और वेल आइकोन को दबा के ओल कर जिए, ता कि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की notification सबसे पहले मिल सकें, और दोस्तों, एमेजन का सेल का आखरी दीन है, तो उसकी डीटेल भी description में मिलने वाली है, और दोस्तों, मिलते हैं कल अगरें नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great and keep smelling.